कोरोना का संकट देश में बढ़ता जा रहा है। ऐसी स्थिति में चीन किसी भी तरह का फायदा उठाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा। पहले चीन से आई Rapid Test Kit की गुणवत्ता को लेकर सवाल उठ रहे थे, तो अब इसके दामों पर सवाल खड़े हो रहे हैं। चीन से आ रही Rapid Test Kit के दामों को लेकर हरियाणा सरकार ने अपना ऑर्डर कैंसिल कर दिया है। हरियाणा सरकार के सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक चीन से जो Rapid Test Kit आ रही थी वो सात सौ अस्सी रुपये प्रति किट पड़ रही थी। ये कीमत हरियाणा के ही मानेसर में मौजूद साउथ कोरियाई कंपनी की ब्रांच से लगभग दो गुनी है। साउथ कोरियाई कंपनी यही रैपिड टेस्टिंग किट तीन सौ अस्सी रुपये प्रति किट के हिसाब से दे रही है। ऐसे में अब हरियाणा सरकार ने चीन को दिए एक लाख किट के ऑर्डर को कैंसिल कर दिया है। अब सरकार इसे साउथ कोरियाई कंपनी से मंगाएगी, जिससे सरकार को कुल चार करोड़ रुपए बचेंगे। दरअसल हरियाणा के मानेसर में साउथ कोरियाई कंपनी द्वारा बनाई जा रही रैपिड किट को ICMR से मंजूरी मिल चुकी है। कंपनी का दावा है कि वो एक महीने में दस मिलियन किट बना सकती है। हरियाणा सरकार ने राज्य में बड़ी संख्या में कोरोना वायरस का टेस्ट करवाने का फैसला लिया है। चीन से आई Rapid Test Kit में कई शिकायतें मिली हैं, जिसके बाद केंद्र ने इसके इस्तेमाल पर रोक लगा दी है। वहीं भारत में मौजूद चीनी दूतावास की ओर से आश्वासन दिया गया है कि भारत के द्वारा उठाई जा रही शिकायत पर वो समाधान करने के लिए तैयार है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.